नमस्कार बच्चों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel maths with Amar Jha में। इस वीडियो में हम दिनांक एक बारह दो हज़ार तेईस का worksheet लेकर के उपस्थित हूँ। इसमें हमारा टॉपिक है वृत्त की स्पर्श रेखा, यानी चैप्टर नंबर आपके जो बुक के चैप्टर नंबर टेन से संबंधित है ये। तो वृत्त की स्पर्श रेखा किसे कहते हैं? इंग्लिश में टेंजेंट ऑफ अ सर्कल। यहाँ पे देखिए चित्र एक में ये जो line segment lies inside the circle touching in it at two points passing through the centre, यानी ये सर्कल है, उसका एक सेंटर है और उसका जो है दो पॉइंट, एक लाइन सेगमेंट है जो उसको दो जगह पे टच कर रहा है जो सेंटर से पास हो रहा है, यानी वृत्त के वृत्त को दो बिंदुओं पर छूता है, यह वृत्त का व्यास कहलाता है, डायमीटर है। जबकि ये देखिए चित्र दो में ये बाहर है और बाहर से वृत्त पर जो लाइन सेगमेंट लाइन खींचा गया है वो कहीं स्पर्श नहीं कर रहा है। अब थोड़ा सा और इसको नज़दीक लेके आएँगे, नज़दीक लेके आएँगे इस लाइन को हम थोड़ा सा और नज़दीक लाएँगे, पास लाएँगे तो ये एक जगह पे टच करेगा। तो रेखाखंड वृत्त के बाहर स्थित है और वृत्त को केवल एक बिंदु पर स्पर्श करता है, तो ये स्पर्श रेखा कहलाता है, इसको स्पर्श रेखा कहलाता है। और जहाँ पे यह मिलता है उसको स्पर्श बिंदु कहते हैं, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट कहते हैं। और ये देखिए इसमें थो, थोड़ा सा और अंदर लेके जाएँगे तो एक रेखाखंड इसको दो भागों में काटता हुआ निकल जाएगा, तो ये इसका छेदक रेखा कहलाता है। और ये जो है इसको जो दो बिंदु पे टच कर रहा है उसको हम कॉर्ड कहते हैं, यानी हिंदी में कॉर्ड को हम जीवा कहते हैं। और सबसे बड़ी जीवा जो होती है वो वृत्त का व्यास होता है। जब यानी हमने क्या सीखा, जो वृत्त है, वृत्त को बहुत सारे लाइन सेगमेंट, अब यहाँ पे कोई है, ये कहीं नहीं टच कर रहा है, अब थोड़ा सा और नज़दीक लेके आए तो ये इसको एक बिंदु पे टच करता हुआ जा रहा है, तो ये जहाँ पे यह टच कर रहा है इसको कहेंगे स्पर्श बिंदु, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट।
और आ, हमने रेखा ली। अब यहाँ पे जो टच कर रहा है तो उसको स्पर्श रेखा कहेंगे, टेंजेंट। और अंदर यदि लेके जाएँगे तो ये अंदर इस तरह से छेद करता हुआ निकल जाएगा। दो बिंदु पे तो वो मिल रहा है, लेकिन ये कहीं मतलब उसको छेद करते हुए निकल जाए, तो इसलिए इसका नाम छेदक रेखा। इंग्लिश में इसको हम सिकेंट बोलते हैं। ये रहा यहाँ पे सिकेंट ऑफ अ सर्कल, ये दो बिंदु पे टच करता हुआ निकल जाए। और यदि सिर्फ दो बिंदु को टच ही करे, अंदर ही रहे, दो बिंदु पे टच ही करे, तो इसको हम कहते हैं कॉर्ड यानी जीवा, जीवा इंग्लिश में कॉर्ड। उसमें सबसे बड़ा जो लॉन्गेस्ट कॉर्ड होता है जो सेंटर से पास होके जाता है, केंद्र से पास होके जाता है उसको। अब इसमें हम कह सकते हैं जो कि चित्र तीन में ए बी वृत्त की स्पर्श रेखा है, ये स्पर्श रेखा है, ये टेंजेंट है, ये एक बिंदु पे उसको टच कर रहा है। तो अब कह रहा है प्रश्न, वृत्त की जीवा वृत्त की छेदक रेखा से किस प्रकार भिन्न है। अब देखिए छेदक रेखा जो है वो छेद करते हुए सिकेंट जो है उसको काटते हुए पास कर रहा है, ये पास कर जा रहा है, जबकि वो अंदर ही रह रहा है। ये उसकी बाउंड्री फिक्स हो गई है। ये मतलब इसके जो छेदक रेखा है वो उसको काटते हुए बाहर निकल जा रही है, जबकि वो बस छू रही है। तो आइए छेदक रेखा और स्पर्श रेखा और जीवा की तुलना करें। वृत्त की जीवा, छेदक रेखा और स्पर्श रेखा में तुलना। वृत्त के अंदर स्थित होता, जीवा जो होता है वृत्त के अंदर होता है। देखिए आपने देखा जो कि जो वृत्त है उसके वृत्त के अंदर जो होता है ये ये जीवा वृत्त के अंदर होता है। वृत्त के अंदर के दो बिंदुओं को छूता है, यानी यहाँ पे भी छू रहा है, यहाँ पे भी छू रहा है। और ये वृत्त के केंद्र से भी जा सकता है, अब छेदक रेखा है। छेदक रेखा देखिए, जब हम छेदक रेखा की यानी सिकेंट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे भी यदि हम सर्कल लेते, बनाते हैं तो यह सर्कल है और फिर इस पे जो छेदक रेखा हम बनाते हैं तो क्या होगा, वृत्त के अंदर की दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करते हुए निकल जाते, वृत्त को प्रतिच्छेद करती है। यहाँ पे ये अंदर था, ये प्रतिच्छेद करते हुए निकल जाते, वृत्त को दो बिंदुओं पर काटते हुए जाती है, प्रतिच्छेद करते हुए जाती है। यह भी केंद्र से होकर के जा सकता है। जबकि स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखा की बात करें, स्पर्श रेखा जो है ये वृत्त पे जब हम स्पर्श रेखा खींचेंगे तो देखिए वृत्त के ये बाहर ही स्थित होता है, ये वृत्त के बाहर ही स्थित होता है। वृत्त को केवल एक बिंदु पर टच कर रहा है, जिसको स्पर्श बिंदु पॉइंट ऑफ कांटेक्ट कहते हैं, और ये कभी भी केंद्र से नहीं जा सकता यहाँ पे, क्योंकि जब जाएगा तो ये दो बिंदु पे प्रतिच्छेद करते हुए निकल जाएगी, तो ये इस तरह हो नहीं सकता, तो ये वृत्त के केंद्र से नहीं जा सकता है। इंग्लिश में भी एक बार देख लें, lies inside the circle, touches circle at two points, can cross the centre. Secant जो होता है intersect the circle, intersect the circle at two points, can cross the centre. Tangent outside होता है और सर्कल को एक पॉइंट पे टच करता है और सेंटर से होके कभी नहीं जाता। उम्मीद है समझ में आएगा। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। धन्यवाद।